डियर स्टूडेंट, आज का जो टॉपिक हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे वो है Diffraction of Light। तो इस वीडियो में हम डाइफ्रैक्शन के फिनोमेना को पढ़ेंगे कि डाइफ्रैक्शन का फिनोमेना क्या होता है। इसके बाद फिर हम आ, सिंगल स्लिट के द्वारा जो डाइफ्रैक्शन फिनोमेना होता है उसको स्टडी करेंगे और उसमें जो हमें डार्क फ्रिंजेस और ब्राइट फ्रिंजेस मिलती हैं उनके बारे में हम स्टडी करेंगे डिटेल में। तो आज का जो टॉपिक है ये भी हमारा बहुत इंपॉर्टेंट है। This topic is also very important और हमेशा ये सिक्स मार्क्स में हमारा बोर्ड एग्जाम्स में आता है। What do you mean by diffraction of light and give the conditions for maxima and minima. इसमें भी जो है हमें ब्राइट फ्रिंजेस और डार्क फ्रिंजेस मिलती हैं जिनको हम मैक्सिमा और मिनिमा बोलते हैं। तो ये पूरा डेरिवेशन आज हम इस चैप्टर, इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले इसमें दिया गया है what is the diffraction of light. Diffraction of light के फिनोमिना को जो है यहाँ पे एक्सप्लेन किया गया है। तो diffraction of light is the phenomena of bending of light around the sharp corners and spreading the light within the geometrical shadow of the opaque obstacle is called the diffraction of light. Thus light deviates from its linear path. This deviation becomes much more pronounced when the dimension of the aperture or obstacle are comparable to the wavelength of light. तो इसमें क्या दिया गया है कि जो आपका डाइफ्रैक्शन होता है वो क्या है, it is the phenomena of bending of light, यानी कि लाइट जो है वो आपकी बेंड हो जाती है। कहाँ पे बेंड हो जाती है? अराउंड द शार्प कॉर्नर्स। जो आपके शार्प कॉर्नर्स होते हैं वहाँ पे वो आपकी बेंड हो जाती है और फिर वो लाइट कहाँ पे एंटर कर जाती है, that light enter the geometrical shadow of the opaque obstacle is called the diffraction of light. तो एक डेफिनेशन तो इसमें ये दी गई है कि phenomena of bending of light around the sharp corners, यानी कि जब लाइट आपकी शार्प कॉर्नर्स के अराउंड बेंड हो जाती है या फिर लाइट अपने लीनियर पाथ से जो है वो डेविएट हो जाती है, उसको हम Diffraction of Light कहते हैं। इसको समझाने के लिए जैसे कि यहाँ पे हमारा मान लो कोई ऑब्स्टेकल है, यहाँ पे हमारा मान लो कोई ओपेक ऑब्जेक्ट है, ठीक है, और यहाँ पे भी हमारा कोई ओपेक ऑब्जेक्ट है, तो यहाँ पे भी जो है हमारा एक ओपेक ऑब्जेक्ट है और यहाँ पे ये हमारा ओपेक ऑब्जेक्ट है और इसके बीच में ये वाला जो रीजन है ये हमारा खाली है, एम्प्टी स्पेस है। अब यहाँ पे हम क्या कर रहे हैं, अगर हमारी लाइट रेज अगर क्रॉस करें तो अगर हम इसमें से लाइट रेज को क्रॉस कराएँ तो जब हमारी लाइट रेज क्रॉस होंगी तो वो यहाँ पे मान लो कोई सोर्स ऑफ लाइट है, यहाँ से हमारी लाइट निकल रही है, तो यहाँ से हमें पता है कि लाइट हमेशा जो है स्ट्रेट लाइन में ट्रेवल करती है, तो यहाँ से जो सोर्स है, सोर्स से जो लाइट जा रही है ये हमारी स्ट्रेट लाइन में ऐसे जानी चाहिए। इस तरीके से ये हमारी लाइट जो है ये स्ट्रेट लाइन में जानी चाहिए, क्योंकि इतना ही रीजन जो है ये एम्प्टी है। ये वाला पोर्शन जो ओपेक है और ये वाला पोर्शन जो है ये भी ओपेक है, तो यहाँ से लाइट जो है वो आपकी क्रॉस नहीं कर सकती। तो यहाँ पे हम देख रहे हैं कि यहाँ पे जो रीज़न बनेगा इस तरीके से, तो ये वाला जो रीज़न है यहाँ से क्योंकि लाइट आपकी ऐसे जा रही है तो हमें इतना पता है कि जो लाइट होती है वो हमेशा स्ट्रेट लाइन में ट्रैवल करती है, तो लाइट को ऐसे जाना चाहिए। तो इतने पोर्शन में जो है वो आपकी लाइट आएगी। और ये वाला जो रीज़न होगा, ये वाला, ये ये जो हमारा ओपेक ऑब्जेक्ट है, ठीक है, इस ओपेक ऑब्जेक्ट के पीछे यहाँ पे हमारा ये ये वाला जो रीज़न है, यहाँ पे हमारी इस ओपेक ऑब्जेक्ट की ये जो है इसकी क्या बन जाएगी, यहाँ पे शेडो बन जाएगी। तो this is the region of shadow. तो ये भी हमारा शेडो का रीज़न है। और ऐसे ही हमारा ये जो नीचे वाला पोर्शन है ये भी हमारा ओपेक है, तो लाइट इसको क्रॉस करके नहीं जा सकती, तो इसके पीछे फिर क्या फॉर्म हो जाएगा, तो ये वाला जो रीज़न है ये हमारा शेडो का रीज़न हो जाएगा। ठीक है, तो इस तरीके से हमने देखा कि अगर हमारे पास यहाँ पे कोई भी, इस तरीके से हमने देखा कि अगर हमारे पास ये ओपेक ऑब्जेक्ट है तो लाइट इसको क्रॉस करके नहीं जा सकती, तो बीच में हमारा ये एम्प्टी स्पेस है, तो हमें हाँ, हमारे हिसाब से, क्योंकि जो हमने पहले से ही पढ़ा हुआ है कि लाइट जो है वो हमेशा स्ट्रेट लाइन में ट्रेवल करती है, तो मान लो यहाँ पे कोई सोर्स है तो इससे जो लाइट है ये जाएगी और हमें ऐसा लग रहा है कि लाइट जो है ये स्ट्रेट लाइन में ऐसे ट्रेवल करेगी। ठीक है, तो यहाँ पे अगर हम कोई भी स्क्रीन लगाएँ तो यहाँ पे हमें तीन रीज़न मिलेंगे। हमारे हिसाब से ये जो इतना पोर्शन है, हमारे हिसाब से ये जो इतना पोर्शन है ये हमारा कौन सा पोर्शन होगा, ये यहाँ तक इतने पोर्शन में जो हमारी लाइट है वो हमारी आएगी, यानी कि हमारी जो लाइट है वो यहाँ पे आएगी। और क्योंकि लाइट जो है इसको क्रॉस करके नहीं जा सकती क्योंकि ये ओपेक ऑब्जेक्ट है, यानी कि फिर इस ओपेक ऑब्जेक्ट के पीछे ये जो इतना रीज़न होगा, ये वाला रीज़न जो होगा यहाँ पे शेडो आपकी बनेगी, इस ओपेक ऑब्जेक्ट की जो शेडो यहाँ पे बनेगी। ऐसे ही यहाँ पे ये वाला ऑब्जेक्ट रखा हुआ है हमने, तो ये भी आपका ओपेक ऑब्जेक्ट है, तो लाइट इसको क्रॉस करके भी नहीं जा सकती, तो ये वाला जो रीज़न होगा यहाँ पे भी इसका क्या फॉर्म हो जाएगा, शेडो फॉर्म हो जाएगी यहाँ पे। ठीक है, तो हमारे हिसाब से ऐसा होना चाहिए कि लाइट जो है वो क्योंकि लीनियर पाथ को फॉलो करती है, light travels in a straight line, तो हमारे हिसाब से जो ये सोर्स में से लाइट जा रही है ये इस खाली रीजन में से तो जाए जाएगी, ये स्ट्रेट लाइन में जाएगी, यानी कि इतना रीज़न जो होना चाहिए वो लाइट का रीज़न होना चाहिए। और क्योंकि ये ओपेक ऑब्जेक्ट में से नहीं जा सकती, जैसे कि वुड हो गया आपका, ओपेक ऑब्जेक्ट में से ये आपका नहीं जा सकती, कोई ब्लॉक हो गया, मेटल ब्लॉक हो गया, तो उसको क्रॉस करके लाइट आपकी नहीं जा सकती। तो यहाँ पे फिर ये वाला जो रीज़न है, इतना रीज़न, ये आपका शेडो का रीज़न हो जाएगा, और ये वाला जो रीज़न है ये भी आपका शेडो का रीज़न हो जाएगा। तो हमारे हिसाब से बीच वाला जो रीज़न है स्क्रीन पे, ठीक है, तो स्क्रीन पे जो हमारा बीच वाला रीज़न है वो हमारा आ, आ, मतलब यहाँ पे हमारी लाइट आएगी, ठीक है, यहाँ पे लाइट हमारी आएगी, और ये वाला जो रीज़न है ये हमारा, इस रीज़न को हम क्या कहते हैं, रीज़न ऑफ ज्योमेट्रिकल शेडो। तो ऊपर वाला जो रीज़न है इसको हम कहेंगे रीज़न ऑफ ज्योमेट्रिकल शेडो। तो ये तीन पार्ट में अगर हमने डिवाइड कर लिया तो यहाँ से लेके यहाँ तक हमारी लाइट आई थी, यानी कि ये वाला रीज़न ऐसा है जहाँ पे लाइट हमारी आ, आ रही है, क्योंकि उसको स्पेस मिल रहा है आने के लिए, एम्प्टी स्पेस में से, खाली जगह में से उसको हम स्लिट भी कह सकते हैं, या अगर हम उसमें कोई होल कर दें तो उसमें से भी वो आपकी आ सकती है। और ये वाला जो रीज़न, ऊपर वाला रीज़न है, ठीक है, जहाँ पे हमने ये ओपेक ऑब्जेक्ट रखा था, तो उसके जो पीछे वाला रीज़न है जहाँ पे इसकी शेडो बनेगी, इसको हम कहेंगे रीज़न ऑफ ज्योमेट्रिकल शेडो। तो ये जो हमारा रीज़न होगा इसको हम कहेंगे रीज़न ऑफ ज्योमेट्रिकल शेडो। तो इतने रीज़न में जो है इस ओपेक ऑब्जेक्ट की शेडो बननी चाहिए। ऐसे ही हमने यहाँ पे जो ओपेक ऑब्जेक्ट रखा था, क्योंकि इसमें से लाइट क्रॉस नहीं कर सकती, तो इतने रीज़न में ये रीज़न भी आपका कौन सा है, it is the region of geometrical shadow. तो हमारे हिसाब से ऐसा होना चाहिए क्योंकि लाइट जो है वो आपकी स्ट्रेट लाइन में ट्रेवल करती है। लेकिन जो हमारा डाइफ्रैक्शन का फिनोमिना होगा, डाइफ्रैक्शन के फिनोमिना में लाइट जो है वो हमारी क्या करती है, क्योंकि जो हमने इंटरफेरेंस वाला चैप्टर भी पढ़ा है, इंटरफेरेंस वाले चैप्टर में हमने देखा है कि जो लाइट है वो हमारी straight light as a wave, हम उसको किस तरीके से बिहेव कर रहे हैं कि लाइट हमारी एज ए वेव की तरह बिहेव करती है। और हमने हाइजेंस प्रिंसिपल के बारे में भी पढ़ा कि अगर ये पॉइंट सोर्स है तो इसमें से हमारे जो वेव्स निकलती हैं ये इस तरीके की वेव्स निकलती हैं। ऐसे ही हमने प्लेन वेव्स के बारे में भी पढ़ा था, प्लेन वेव फ्रंट के बारे में भी पढ़ा था। तो यहाँ पे हम डाइफ्रैक्शन के फिनोमेना के बारे में पढ़ रहे हैं। तो डाइफ्रैक्शन में हमने पढ़ा कि light deviates from its linear path, कि जो लाइट है वो अपने लीनियर पाथ से डेविएट हो जाती है। Light deviates from its linear path, यानी कि वो स्ट्रेट लीनियर पाथ को फॉलो नहीं करती, स्ट्रेट लाइन में नहीं करती, बल्कि वो आपकी क्या हो जाती है, वो आपकी बेंड हो जाती है। कहाँ पे? अराउंड the sharp corners पे, या तो किसी कॉर्नर्स में, या फिर हम उसके बीच में अगर कोई भी ऑब्स्टेकल रख देते हैं या एपर्चर रख देते हैं तो भी हमारी जो है लाइट जो है वो स्ट्रेट लाइन की बजाय वो क्या हो जाती है, हमारी बेंड हो जाती है। ठीक है, तो यहाँ पे फिर हमने देखा कि लाइट जो है वो इस तरीके से हमारी होनी चाहिए थी, लेकिन जब हम इसमें डाइफ्रैक्शन वाला करेंगे तो डाइफ्रैक्शन की वजह से, जैसे ये हमारा ओपेक ऑब्जेक्ट था और ये हमारा ओपेक ऑब्जेक्ट है, तो हमारे हिसाब से ये अगर हमारी स्क्रीन है तो हमें लग रहा था कि लाइट जो है वो ऐसे हमारी सीधी जानी चाहिए, सीधी जानी चाहिए इस तरीके से, और बाकी ये वाला रीज़न भी जो है वो हमारा ज्योमेट्रिकल शेडो का रीज़न है और ये वाला रीज़न भी जो है वो हमारा ज्योमेट्रिकल शेडो का रीज़न है। बट Diffraction of Light की वजह से, Diffraction of Light की वजह से ये अगर हम इसको लिख लें कि ये वाला जो रीज़न है ये हमारा ए है, यानी कि ये जो विड्थ है जहाँ से लाइट हमारी जा रही है, या विड्थ ऑफ स्लिट भी अगर हम इसको कहें तो यहाँ से जो लाइट जाएगी वो हमारी डेवी स्ट्रेट लाइन से क्या हो जाएगी, डेविएट हो जाएगी, क्योंकि लाइट आपकी किस तरीके से बिहेव करती है, लाइट आपकी एक वेव की तरह बिहेव करती है। तो हमें पता है कि ये जो लाइट है ये हमारी किस तरीके से बिहेव करती है, वेव की तरह बिहेव करती है। ठीक है, इसका मतलब ये लाइट जो होती है ये क्या बन जाती है, ये फिर अपने स्ट्रेट लाइन से डेविएट हो जाती है, यानी कि ये वाला जो रीज़न हमारा ज्योमेट्रिकल शेडो का था, ये वाला भी रीज़न हमारा ज्योमेट्रिकल शेडो का था, तो लाइन जो है जैसे ही अपर्चर में से जाती है, इस अपर्चर में से वो आपकी ऐसे बेंड हो जाती है। ऐसे ही नीचे वाले कोने पे से, नीचे वाले कॉर्नर पे से भी जब लाइट आपकी जाती है तो वो आपके ज्योमेट्रिकल रीजन में बेंड हो जाती है। तो ये है आपका Diffraction of Light कि जब भी आपकी लाइट किसी एपर्चर में से जाती है तो एपर्चर में से जाते हुए या किसी ऑब्स्टेकल में से जाती है तो तो ऑब्स्टेकल में से जाते हुए वो आपकी स्ट्रेट नहीं रहती, हमारे हिसाब से वो स्ट्रेट लाइन में जाती है तो हमारे हिसाब से वो इतने रीजन में रहनी चाहिए, लेकिन लाइट जो है वो हमारी स्ट्रेट लाइन में ट्रेवल नहीं करती, बल्कि जैसे ही वो हमारी एपर्चर में से क्रॉस करती है तो वो हमारी बेंड हो जाती है, मुड़ जाती है और कौन से रीजन में चली जाती है, that enters into the region of geometrical shadow. तो ये रीजन कौन सा है, ये रीजन हमारा ज्योमेट्रिकल शेडो का रीजन है। ऐसे ही नीचे वाले कॉर्नर में से या एपर्चर में से जब हमारी लाइट जाएगी नीचे वाले कॉर्नर में से, तो ये भी जैसे ही इसमें से क्रॉस करती है ये आपकी बेंड हो जाती है और बेंड होके कौन से रीजन में एंटर कर जाती है, this is the region of geometrical shadow. तो ये ज्योमेट्रिकल या शेडो वाले रीजन में एंटर कर जाती है और ऐसा इसीलिए होता है क्योंकि लाइट जो है वो हमारी एपर्चर में से जब भी जाती है वो हमारी बेंड कर जाती है और बेंड करने का जो फिनोमिना होता है इसका मतलब लाइट जो है वो स्ट्रेट लाइन में ट्रेवल नहीं करती उसके फिनोमिना से। लाइट हमारी जैसे ही ऑब्स्टेकल में से क्रॉस करती है तो ये आपकी बेंड हो जाती है। इसी फिनोमिना को हम क्या कहते हैं? Diffraction of Light. तो इसी फिनोमिना को हम Diffraction of Light कहते हैं। तो लाइट जब भी हमारी ओपेक ऑब्जेक्ट है तो हमारे हिसाब से ओपेक ऑब्जेक्ट में से लाइट आपकी ट्रेवल नहीं करेगी, तो यहाँ पे इसकी शेडो बनेगी, तो यानी कि यहाँ पे बिल्कुल डार्क होगा शेडो, यानी कि यहाँ पे बिल्कुल डार्क रीजन होना चाहिए और यहाँ पे भी बिल्कुल डार्क रीजन होना चाहिए। लेकिन ये लाइट जो है जैसे इसमें से क्रॉस करती है, क्योंकि लाइट जो है आपकी एक वेव की तरह बिहेव करती है, ये हमने पढ़ा है, जैसे ही हमारी वेव की तरह बिहेव करती है तो जैसे ही अपर्चर में से क्रॉस करती है ये आपकी बेंड हो जाती है, मुड़ जाती है और ज्योमेट्रिकल शेडो के रीजन में एंटर कर जाती है। इसी, इसका मतलब यहाँ पे डार्क आपको कम्प्लीटली डार्क जो है वो आपको नहीं मिलता। इसी फिनोमिना को हम क्या कहते हैं? Diffraction of Light कहते हैं। तो यही यहाँ पे दिया गया है कि phenomena of bending of light, की जो आपकी बेंडिंग ऑफ लाइट हो जाती है, यानी कि लाइट आपकी बेंड हो जाती है अराउंड the sharp corners, यानी कि जब भी वो लाइट किसी कॉर्नर्स, शार्प कॉर्नर में से ट्रेवल करती है, ठीक है, या फिर जो लाइट आपकी ज्योमेट्रिकल शेडो के रीजन में एंटर कर जाती है जब भी वो ओपेक ऑब्स्टेकल में से ट्रेवल करती है, इसी फिनोमिना को हम क्या कहते हैं? Diffraction of Light. ठीक है, यानी कि लाइट जब भी हमारी किसी शार्प कॉर्नर में से क्रॉस करती है या किसी ओपेक ऑब्स्टेकल पे स्ट्राइक करती है तो वो स्ट्रेट लाइन डेविएशन से, यानी कि जो वो हमारा लीनियर पाथ है, लीनियर पाथ का मतलब कि लाइट हमारी स्ट्रेट लाइन प्रोपेगेशन से क्या हो जाती है, डेविएट कर जाती है उससे और वो उसमें मुड़ जाती है। बेंडिंग ऑफ लाइट, इसी फिनोमिना को हम क्या कहते हैं? Diffraction of Light कहते हैं। फिर यहाँ पे दिया गया है the deviation becomes much more pronounce when dimension of the aperture और obstacle are comparable to the wavelength of light. यानी कि जो डाइफ्रैक्शन का फिनोमिना है वो कब ज़्यादा होता है, डाइफ्रैक्शन का फिनोमिना हमारे लिए कब ज़्यादा होता है, कब जो है वो इफेक्टिव होता है, जब हमारा ऑब्स्टेकल या हमारे एपर्चर का साइज किसके बराबर होता है, वेवलेंथ ऑफ लाइट के बराबर होता है। ठीक है, तो हमें पता है कि जो हमारी लाइट की जो वेवलेंथ होती है, जो हमारी लाइट की वेवलेंथ होती है, ठीक है, जो हमारी विजिबल लाइट होती है, लाइट की वेवलेंथ जो होती है उसके लिए लैम्डा की वैल्यू, वेवलेंथ की वैल्यू जो होती है काफ़ी स्मॉल होती है, ten is to power minus six metre. ठीक है, तो हमारी जो जो हमारी विजिबल रेंज होती है वो हमारी होती है फोर हंड्रेड नैनोमीटर से सेवन हंड्रेड नैनोमीटर तक की लाइट जो है वो हमारी विजिबल लाइट होती है। यानी कि इसका जो लैम्डा है, है वो बहुत ही स्मॉल होता है और इतने स्मॉल साइज़ का एपर्चर, क्योंकि यहाँ पे क्या लिखा है कि जो डाइफ्रैक्शन फिनोमिना जो होते हैं वो तभी ज़्यादा इफेक्टिव होते हैं जब लैम्डा किसके कंपेरेबल होता है, ऑब्स्टेकल के साइज़ के, यानी कि ए जो है वो ऑब्स्टेकल का साइज़ है।
तो लाइट के केस में ये लैम्डा जो है, यहाँ पे हम अगर इसको मीटर में चेंज करें तो ten S to power minus six metre है, ten S to power minus six metre है। और इतना छोटा यानी कि माइक्रोमीटर साइज़ का ऑब्स्टिकल सर्च करना जो है बहुत ही डिफ़िकल्ट होता है। तो इतने छोटे साइज़ का एपर्चर जो है वो हमें बहुत मुश्किल से मिलता है। इसीलिए लाइट रेज के लिए जो विजिबल लाइट होते हैं उनके लिए डाइफ्रैक्शन जो है इज़ नॉट सो कॉमन। तो यहाँ पे फिर लिखा हुआ है जो diffraction of visible light is not so common as obstacle और aperture of this size are nearly available, क्योंकि ten S to power minus six metre का, क्योंकि लाइट की जो वेवलेंथ होती है ten S to power minus six metre है और इतने छोटे साइज़ के ऑब्स्टेकल जो हमारे डेली लाइफ में बहुत ही कम होते हैं, इसलिए डाइफ्रैक्शन के फिनोमेना को है हम डेली लाइफ में इतना ऑब्जर्व नहीं कर पाते। तो यहाँ पे फिर दिया गया है इस वाले फिगर में, इस वाले फिगर में फिर दिखाया हुआ है कि ये हमारी एक स्लिट है, ठीक है, ये हमारी एक स्लिट है और इसकी जो एपर्चर है इसका जो साइज़ है वो स्लिट की जो विड्थ है वो ए है और ये हमारी इंसिडेंट लाइट है और जैसे इंसिडेंट लाइट हमारी इसमें से क्रॉस करती है तो इस वाले फिगर में क्या दिखाया गया है कि यहाँ पे हमारी एक स्लिट है, यहाँ पे ये हमारी एक स्लिट है, ठीक है, यानी कि ये हमारा एक एम्प्टी स्पेस है और यहाँ से लेके यहाँ तक का जो डिस्टेंस होता है इसको हम क्या कहते हैं, ए। तो ये हमारा साइज़ ऑफ एपर्चर कह लियो या साइज़ ऑफ ऑब्स्टेकल कह लेते हैं हम इसको, कुछ भी कह सकते हैं। तो A is the size of aperture. और इसके बाद जैसे ही हमारा यहाँ पे ये इंसिडेंट वेव हमारी, हमें पता है प्लेन वेव जो होती है हमारी, ये वाली जो वेव्स हैं ये हमारी प्लेन वेव्स हैं, लेकिन जैसे ही ये हमारी इस एपर्चर में से पास करती हैं तो ये हमारी बेंड हो जाती हैं, इस तरीके से ये हमारी बेंड हो जाती हैं। इसी को ही हम क्या कहते हैं, Diffraction of Light कहते हैं कि लाइट जो है वो हमारी बेंड हो गई। पहले हमारी जो पैरेलल लाइट थी तो पैरेलल लाइट का मतलब उसका जो वेव फ्रंट होगा वो हमारा प्लेन वेव फ्रंट होगा और जैसे ही वो हमारी अपर्चर में से क्रॉस करती है तो ये हमारी बेंड हो जाती है, ये बेंडिंग ऑफ लाइट हो जाता है। इसी फिनोमिना को हम क्या कहते हैं, डाइफ्रैक्शन। तो यहाँ पे तीन केस दिखाए हुए हैं। पहला केस दिखाया हुआ है कि जब आपका ए ग्रेटर देन लैम्डा है। दूसरा केस दिखाया हुआ है यहाँ पे जब A is equal to lambda है। तो जब ए जो होगा लैम्डा से ज़्यादा होगा, इसका मतलब कि वेवलेंथ कम है और ये जो एपर्चर का साइज़ है ये हमारा ज़्यादा है। एपर्चर का साइज़ ज़्यादा है तो जो डाइफ्रैक्शन का फिनोमिना होगा यहाँ पे लेस होगा। तो डाइफ्रैक्शन का जो फिनोमिना होगा यहाँ पे लेस होगा। तो इस केस में जो बेंडिंग ऑफ लाइट है वहाँ वो भी हमारी कम होंगी। तो यहाँ पे जो हमारी लाइट बेंड कर रही है वो भी हमारी कम होंगी और डाइफ्रैक्शन का फिनोमिना जो है वो भी कम होगा। लेकिन सेकंड केस में जैसे ही हम देखते हैं कि यहाँ पे A is equal to lambda है, तो यहाँ पे हमारे पास परफेक्ट कंडीशन आ गई है कि जो एपर्चर का साइज़ हमने छोटा कर दिया यहाँ पे, यहाँ से लेके एपर्चर के साइज़ को हमने छोटा कर दिया और उसको हमने कितना छोटा कर दिया, वेवलेंथ ऑफ लाइट के बराबर कर दिया। तो अगर हम दोनों को कंपेयर करें तो यहाँ पे जो लाइट थी इस केस में ये कम बेंड हो रही थी, लेकिन जैसे ही हमारे ऑब्स्टेकल का साइज़ वेवलेंथ ऑफ लाइट के बराबर होता है, ten to power minus six metre के बराबर होता है, तो ये जो लाइट है ये बहुत ही ज़्यादा हमारी बेंड करने लग जाती हैं। इसका मतलब डाइफ्रैक्शन का जो फिनोमिना है वो हमारा अब ज़्यादा होगा या बेंडिंग ऑफ लाइट जो है वो ज़्यादा होगी। और थर्ड केस फिर यहाँ पे हमें दिया गया है थर्ड केस में कि थर्ड केस में कि अगर एपर्चर के साइज़ को या ऑब्स्टिकल के साइज़ को हम और भी छोटा कर दें, यानी कि ए को हम लैम्डा से भी छोटा कर दें, तो डाइफ्रैक्शन का फिनोमेना जो है फिर और भी ज़्यादा हो जाएगा। तो इस केस में लाइट जो है वो हमारी और भी ज़्यादा बेंड होनी स्टार्ट हो जाएगी। तो ये था हमारा डाइफ्रैक्शन का फिनोमेना, यानी कि जैसे ये हमारा प्लेन वेव फ्रंट है, ठीक है, प्लेन वेव फ्रंट है, तो जैसे ही ये प्लेन वेव फ्रंट हमारा किसी एपर्चर में से क्रॉस करता है तो इस एपर्चर में से क्रॉस करके ये हमारा ऐसा ही रहना चाहिए था, लेकिन ये हमारा ऐसा नहीं होता, बल्कि ये हमारा एपर्चर में से जैसे ही क्रॉस करता है तो ये हमारा ऐसे बेंड हो जाता है। इसी को ही हम क्या कहते हैं, Diffraction of light. तो पहले केस में हमने देखा कि जब ए का साइज़ जो होता है वो लैम्डा से बड़ा होता है तो बेंडिंग कम होती है, ठीक है। लेकिन जब हम इसका सेकंड केस लें कि जब हमारा ए और लैम्डा बराबर होते हैं तो डाइफ्रैक्शन का फिनोमेना ज़्यादा होता है और बेंडिंग जो है वो बहुत ही ज़्यादा होती है। और अगर हम एपर्चर के साइज़ को और भी कम कर दें, यानी कि ए को हम लैम्डा से और भी ज़्यादा कम कर दें, तो बेंडिंग जो है फिर हमारी सबसे ज़्यादा होती है और डाइफ्रैक्शन जो है वो सबसे ज़्यादा होता है। तो I hope dear student आप सभी को डाइफ्रैक्शन के फिनोमेना के बारे में अच्छे से ये कंसेप्ट आपका क्लियर हो गया होगा कि लाइट जब भी हमारी किसी ऑब्स्टेकल में से क्रॉस करती है तो ऑब्स्टेकल को क्रॉस करके वो हमारी बेंड हो जाती है, deviates from the linear path, linear path से वो हमारी बेंड हो जाती है। और कौन से रीजन में वो एंटर कर जाती है, जैसे मैंने यहाँ बताया कि यहाँ पे अगर ऑब्स्टेकल है, ठीक है, तो ऑब्स्टेकल वाले ये तीन रीज़न हमारे थे। ये वाला रीज़न जो था हमारा, ये यहाँ से लेके यहाँ तक का जो रीज़न था ये ज्योमेट्रिकल शेडो का रीज़न था, और यहाँ से लेके यहाँ तक का जो रीज़न था ये भी हमारा ज्योमेट्रिकल शेडो का रीज़न था। यानी कि लाइट जो है वो इतने ही रीज़न में रहनी चाहिए थी, लेकिन वो इतने रीज़न में ना रह करके वो हमारी ऐसे बैंड होके ज्योमेट्रिकल शेडो वाले रीजन में पहुँच जाती है। इसी फिनोमेना को हम क्या कहते हैं, डाइफ्रैक्शन। तो ये था हमारा Diffraction of Light. तो नेक्स्ट इसमें जो हमारा इंपॉर्टेंट टॉपिक है वो है हमारा Diffraction of Light.